Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit. और आज हम 2021 में होने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट Current affairs के क्वेश्चंस देखेंगे और ये सभी ऐसे क्वेश्चंस होंगे जिनसे कि आपको आपके एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं कि ये कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि हमारे एग्जामिनेशंस पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। And before starting subscribe and bell icon पर क्लिक करना मत भूलिए और साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को एक्टिव कर लीजिए जिससे कि आपको आगे आने वाली इसी टाइप के most important current affairs and GK से related videos time to time मिलती रहें और आप अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा स्कोर कर सकें। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। Question number 1 is ISRO has launched which satellite successfully in February 2021? यानी कि अभी हाल ही में फरवरी 2021 में इसरो ने एक सैटेलाइट लॉन्च किया है, तो ये कौन सा सैटेलाइट है, यानी कि इसका क्या नाम है। ओके, तो देखिए अभी हाल ही में 28 फरवरी 2021 को इसरो ने अमेजोनिया 1 और इसको एस एस आर वन भी बोलते हैं, इस सैटेलाइट को लॉन्च किया है और ये एक ब्राज़ील के द्वारा डेवलप किया गया सैटेलाइट है और ये पहला अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट है और इसको इंडिया के सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया है। और इसको किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? P S L V D L C fifty one. P S L V means polar satellite launch vehicle, right. तो देखिए ये इसरो और स्पेस मिशन से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं ये एग्जामिनेशंस पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और इनसे एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Alright, so this question is very very important. Satellite का नाम है अमेजोनिया 1 और ये एस एस आर वन भी लिखा आपको मिल सकता है, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question is which is very very important, who won Australian Open tennis tournament 2021? यानी कि 2021 में अभी जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ है तो इसके विजेता कौन है। देखिए यदि क्वेश्चन में कैटेगरी नहीं दी हुई है जैसे कि सिंगल्स या डबल्स या मिक्स्ड डबल्स एटसेट्रा, तो आपको वो सिंगल्स खिताब लेके चलना है। तो देखिए 2021 के ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीता है जापान की नाओमी ओसाका ने और यदि मेल कैटेगरी की बात करें तो मैन सिंगल्स का खिताब जीता है सर्बिया के नोवाक जोकोविक ने। ओके, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये आपसे आपके अपकमिंग एग्जामिनेशंस में पूछे जाने के इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है, राइट। तो 2021 का ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता है? मेन सिंगल्स का खिताब जीता है नोवाक जोकोविक ने और वुमेन सिंगल्स का खिताब जीता है जापान की नाओमी ओसाका ने। ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 3 is which is very very important, what is the venue of Yudh Abhyas joint military exercise conducted in 2021?
यानी कि युद्ध अभ्यास एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम है जो कि अभी हाल ही में 2021 में कंडक्ट कराई गई है। तो क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि इसको कहाँ पर कंडक्ट कराया गया था। तो देखिए, युद्ध अभ्यास इंडिया और यूएसए के बीच में होने वाली जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे अक्सर एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस बनता है। और इस बार ये एक्सरसाइज राजस्थान में कंडक्ट कराई गई थी और ये इसका सिक्सटीन्थ एडिशन यानी कि सोलहवां संस्करण था और इसको 8 फरवरी से 21 फरवरी 2021 में कंडक्ट कराया गया था, राइट। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज से रिलेटेड भी क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं डिफेंस के फील्ड से। और ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज जो भी अभी हाल ही में हुई हैं इंडिया की सभी कंट्रीज के साथ में, इन पर मैं एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं। यदि वो आपने नहीं देखी है तो जरूर देखिए। Complete Playlist का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और ये वीडियोस आपको ऊपर आई बटन में और एंड स्क्रीन पर भी देखने को मिल जाएंगी, राइट। तो इंडिया और यूएसए के बीच में होने वाली जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास ये राजस्थान में कंडक्ट कराई गई थी। इसका ये सोलहवां एडिशन था और ये 8 से 21 फरवरी के बीच में कंडक्ट कराई गई थी। देखिए, डेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसका एडिशन, वेन्यू और किन कंट्रीज के बीच में ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाती है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। इनसे एग्जामिनेशंस में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। और देखिए, इसी टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जैसे कि Padma awards, Nobel prize, ICC cricket awards and gallantry awards etcetera, इन सभी टॉपिक्स पर हम वीडियोस ऑलरेडी बना चुके हैं। यदि वो आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो जरूर देखिए। Complete Playlist का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और ये वीडियोस आपको ऊपर आई बटन में और एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएंगी, राइट। ये सभी टॉपिक्स एग्जामिनेशंस ओरिएंटेड टॉपिक्स हैं और हम केवल एग्जाम ओरिएंटेड टॉपिक्स ही कवर कराते हैं जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question is, which Indian cricketer has become the fourth bowler to play 100 test matches? यानी कि भारत की तरफ से क्रिकेट खेलने वाले ऐसे कौन से बॉलर हैं जो कि अभी हाल ही में 100 टेस्ट मैच खेलने वाले चौथे भारत के गेंदबाज बने हैं। तो देखिए, अभी हाल ही में फरवरी 2021 में इंडिया और इंग्लैंड के बीच में एक टेस्ट मैच खेला गया था जो कि गुजरात के अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम, जो कि पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, तो उस स्टेडियम में जो मैच खेला गया था, इस मैच में ईशांत शर्मा भारत की तरफ से सौवां टेस्ट मैच खेलने वाले चौथे गेंदबाज बने थे। इनके अलावा 100 टेस्ट मैच खेलने वाले जो भारत के गेंदबाज हैं वो हैं अनिल कुंबले, कपिल देव एंड हरभजन सिंह। अनिल कुंबले ने 132 टेस्ट मैच खेले हैं और कपिल देव ने 131 और हरभजन सिंह ने 103 और ईशांत शर्मा ने 100 टेस्ट मैच खेले हैं। ये बाकी के जो तीन बॉलर्स हैं ये रिटायरमेंट कर चुके हैं और ईशांत शर्मा अभी भी खेल रहे हैं। ओके, और यदि क्वेश्चन में ये हो कि फास्ट बॉलर, तो ये दूसरे फास्ट बॉलर हैं 100 टेस्ट मैच खेलने वाले इंडिया की तरफ से। इनसे पहले कपिल देव जी हैं जिन्होंने कि 131 मैचेस खेले हैं।
राइट। तो इंडिया की तरफ से 100 टेस्ट मैच खेलने वाले भारत के चौथे गेंदबाज कौन बने हैं? ईशांत शर्मा। और देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्रिकेट से रिलेटेड क्वेश्चंस अक्सर एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question is who was awarded by Mahavir Chakra in 2021, यानी कि 2021 में महावीर चक्र जो कि एक वीरता पुरस्कार है और भारत का ये सेकंड हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड यानी कि दूसरा सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है, तो 2021 में ये किसको दिया गया था? ओके, तो देखिए 2021 में ये अवार्ड कर्नल बी संतोष बाबू को पोस्टमसली यानी कि मरणोपरांत दिया गया था और ये 16 बिहार से थे और इनको गलवान वैली में चाइना के अगेंस्ट वहाँ पर हुए स्टैंड ऑफ में अपनी जान की परवाह न करते हुए अपनी बहादुरी और आदम्य साहस का परिचय देने के लिए इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, और ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो 2021 में महावीर चक्र किसको दिया गया है? कर्नल बी संतोष बाबू को पोस्टुमसली मरणोपरांत इनको ये अवार्ड दिया गया है, राइट। और देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गैलेंट्री अवार्ड से क्वेश्चंस अक्सर एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। Whatever questions we are covering, these all questions are very very important, so please take these all questions seriously. You may get any question from them in your examinations. Alright, let's move on. Next question is which athlete has been appointed as DSP in Assam, यानी कि अभी हाल ही में 2021 में असम में किस एथलीट को डीएसपी बनाया गया है, यानी कि डेप्यूटी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस। तो देखिए इंडिया की जानी मानी रेसर हिमा दास जी को असम सरकार ने डीएसपी अपॉइंट किया है। ओके, और इनके बारे में आप सभी लोग जानते हैं, इन्होंने भारत का काफ़ी नाम रोशन किया है और ये काफ़ी गोल्ड मेडल्स जीत चुकी हैं। और इन पर एक क्वेश्चन और बनता है कि ढींग एक्सप्रेस के नाम से किस खिलाड़ी को जाना जाता है, तो हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपसे आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। अच्छा, आपके लिए क्वेश्चन है कि असम के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है, right. Let's move on. Next question is which is very very important, what is the mascot of Olympic Games 2020, यानी कि ओलंपिक गेम्स 2020 जो कि 2020 में नहीं हुए थे due to corona virus pandemic, अब ये 2021 में कंडक्ट कराए जाएंगे, इनको पोस्टपोन्ड कर दिया गया था, जो कि जापान के टोक्यो शहर में कंडक्ट कराए जाएंगे। तो इन ओलंपिक गेम्स का मैस्कॉट क्या होगा? ओके, देखिए मैस्कॉट से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जामिनेशंस में अक्सर पूछा जाता है और क्योंकि ये ओलंपिक गेम्स अभी आ रहे हैं, काफ़ी नज़दीक हैं, तो आपसे इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाने के चांसेस बहुत बहुत ज़्यादा हैं, राइट। तो 2020 के इन ओलंपिक गेम्स जो कि 2021 में कंडक्ट कराए जाएंगे, इनका मैस्कॉट है मिराई तोवा। ओके, और मिराई तोवा जो है ये जापान की लैंग्वेज के दो वर्ड से मिलकर बना है, मिराई एंड तोवा। मिराई का मतलब होता है फ्यूचर और तोवा का मतलब होता है एटर्निटी। ऑलराइट, तो 2020 के ओलंपिक गेम्स जो कि 2021 में कंडक्ट कराए जाएंगे, इनके मैस्कॉट का क्या नाम है?
मरायतोवा। याद रखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑलराइट, ये ओलंपिक गेम से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और ये और इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं यदि कोई ओलंपिक गेम्स नज़दीक आ रहा हो या अभी हाल ही में वो कंडक्ट कराया गया हो। ऑलराइट, तो उस ओलंपिक गेम से रिलेटेड ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question is who was awarded by US anti corruption award in 2021? यानी कि अभी हाल ही में यूएस एंटी करप्शन अवार्ड 2021 में किसको दिया गया है? तो देखिए ये अवार्ड दिया गया है अंजलि भारद्वाज जी को। ऑलराइट, और ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि देखो यूएस एंटी करप्शन अवार्ड है और ये भारतीय मूल के किसी नागरिक को दिया जा रहा है और वो भी एक लेडी को। Alright, so that is why this question is very very important और ये आपसे आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। तो यूएस एंटी करप्शन अवार्ड 2021 में किसको दिया गया है? अंजलि भारद्वाज जी को। Alright, let's move on. Next question is recently on whose name has the Indian government issued a stamp? यानी कि हाल ही में भारतीय सरकार ने किसके ऊपर एक पोस्टेज स्टाम्प यानी कि डाक टिकट जारी किया है? तो देखिए अभी हाल ही में भारतीय सरकार ने जे ईश्वरी बाई यानी कि जे टी ईश्वरी बाई जी के नाम पर डाक टिकट जारी किया है और ये एक पॉलिटिशियन थी। तो देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है Current affairs में सभी एग्जामिनेशंस के लिए। तो हाल ही में पोस्टेज स्टाम्प यानी कि डाक टिकट किन पर जारी किया गया है? जे ईश्वरी बाई यानी कि जे टी ईश्वरी बाई जी पर। ऑलराइट, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Let's move on. Next question is which film has won best picture award in Dada Saheb Phalke awards 2021? यानी कि अभी हाल ही में दादा साहेब फाल्के अवार्ड 2021 जो दिए गए हैं इनमें बेस्ट पिक्चर का अवार्ड किस मूवी को दिया गया है? तो ये अवार्ड दिया गया है तन्हाजी मूवी को और ये मूवी अजय देवगन एंड सैफ अली खान की मूवी है और ये वॉर से रिलेटेड मूवी है। ओके, और देखिए ये जो एक कैटेगरी है बेस्ट पिक्चर अवार्ड से रिलेटेड, ये कैटेगरी भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इस टॉपिक पर यानी कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स पर हम एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं। यदि वो आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए क्योंकि इससे एग्जामिनेशंस में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं। राइट, लिंक इसका ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Complete Playlist का लिंक दिया हुआ है और ये वीडियोस आपको एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएंगी। ओके, तो ये हैं बहुत इंपॉर्टेंट Current affairs के क्वेश्चंस जो कि सभी एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और आपके लिए क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में इसरो ने जो सैटेलाइट लॉन्च किया है उस सैटेलाइट का क्या नाम है और वो किस कंट्री का सैटेलाइट है। ओके, एंड आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड वैल्यूएबल लगा होगा और यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। और इसी टाइप के most important current affairs and GK से रिलेटेड टॉपिक्स टाइम टू टाइम पाने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को एक्टिव कर लीजिए जिससे कि आपको इसी टाइप की वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहें। ओके, और अभी आप एंड स्क्रीन पर जो वीडियो देख रहे हैं these all videos are very very important for your examinations perspective and all the best for your examinations and that's all for today. Bye bye.